Audio Jungle.
जो हमारा आज का टॉपिक है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ अ रिंग। इससे आपको कंपलसरी में क्वेश्चन हो सकता है मिल जाए, तो हो सकता है आपको फुल क्वेश्चन। मैंने बार बार साल में देखा है, आप यही क्वेश्चन इन्होंने पूछा है बार बार कि define characteristic of ring and example. Question ध्यान से सुन लीजिए आप, define characteristic of ring and example. कई बार ये क्वेश्चन ही पूछा गया सीधे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल से इस डेफिनेशन का बताता हूँ कि क्या होता है इस कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रिंग। उसके बाद हम डेफिनेशन जानेंगे, उस पर एग्जाम्पल्स करेंगे और जो थ्योरम रिलेटेड थ्योरम है सब कुछ करने वाले हैं, ठीक है। कंप्लीट करेंगे आज हम इसी वीडियो में। तो सबसे पहले अगर मैं सेट ऑफ इंटीजर की बात कहूँ तो फाइनाइट मैं ले लूँ, जेड फोर ले लूँ। जेड फोर का मतलब क्या है, इसके पास ये वाले एलिमेंट होते हैं। मतलब अगर मैं जेड एन यहाँ पर लेता हूँ, डिफिनेशन समझ लेते हैं एक बार, zero one two three n minus one element होते हैं जेड एन के पास, ठीक है। तो यहाँ पर जेड फोर है तो एक कम यहाँ पर हो जाएगा, जीरो वन टू थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो हमें फाइनाइट यहाँ पर लेके मैं चल रहा हूँ। तो मैं आपको बताऊंगा इसका कैरेक्टर कैरेक्टरिस्टिक जो होता है वो क्या होता है। सबसे पहले जेड फोर के पास कौन कौन से एलिमेंट हैं, चार एलिमेंट है, जीरो वन टू थ्री है, ठीक है। तो डेफिनेशन यही कहता है कि क्या हम इससे, मैंने जीरो हम लेते हैं, जीरो को हम ऐड कितनी बार ऐड करें, कितनी बार इसको जीरो को हम ऐड करें कि यहाँ पर मॉडुलो क्या है हमारा फोर है, फोर कितनी बार ऐड करें जीरो को कि यहाँ पर ऐड करने के बाद और फोर से जब हम डिवाइड कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, जीरो आ जाए, ठीक है। चलिए हम जी फोर को आप जीरो को आप एक बार करो चाहे फोर बार करो, जब फोर से डिवाइड करोगे तो जीरो ही आएगा। अब बात करते हैं वन को, वन को हम कितने टाइम इसको ऐड करें कि ऐड करने के बाद फोर से डिवाइड करें। देखो जब फोर टाइम ऐड करोगे तो फोर आएगा, फोर को फोर से जब मॉडुलो यहाँ लगाओगे आप, मॉडुलो फोर लगाओगे तो क्या आने वाला है आपका, जीरो आने वाला है। अब बात करते हैं टू की, तो टू को कितने टाइम ऐड करें, टू को भी फोर टाइम ऐड कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, एट आ रहा है। उसको भी फोर से डिवाइड करोगे तो मॉडुलो फोर यहाँ जीरो आ जाएगा। फिर थ्री को बात करें तो थ्री आपका हो जाएगा फोर टाइम ट्वेल्व आ जाएगा, और ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यहाँ मॉडुलो जब फोर आप अप्लाई करते हो तो तो हमने ये देखा कि फोर एक ऐसा नंबर है जिसको जीरो से इस जेड फोर के एलिमेंट से किसी नंबर से फोर टाइम उसको हम ऐड कर रहे हैं तो क्या दे रहा है आपको, जीरो दे रहा है। क्या दे रहा है, जीरो आ रहा है। यानी फोर इंटू ए फोर इंटू ए का मतलब ये हो गया a plus a plus a plus a. Four into a हम कर रहे हैं तो वो जीरो आ रहा है, और फॉर एवरी कोई भी ए एलिमेंट हम जेड फोर से ले रहे हैं, ए ए के जगह पे one zero one two three है, तो फोर इंटू ए क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है, तो फोर इंटू ए क्या हो रहा है आपका जीरो हो जाए। ये आप कुछ भी यहाँ से ले रहे हैं, तो इसी फोर को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ जेड फोर। मतलब इस जेड फोर जो रिंग आपका है इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, कैरेक्टरिस्टिक क्या है, जेड फोर का जो कैरेक्टरिस्टिक है वो क्या है आपका फोर है, क्योंकि फोर एक ऐसा एलिमेंट है जिसको यहाँ पर ऐड करने पे फोर टाइम सबको ऐड करने पे आपको जीरो आ रहा है। डिफिनेशन यही है कि अगर कोई रिंग है उसको एन इंटू ए करते हैं वो जीरो आता है, और ए आपका उस रिंग से एलिमेंट होना चाहिए, तब तो हम उस एन को बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एन बोलते हैं। ठीक है, मतलब उस रिंग का जो कैरेक्टरिस्टिक है उसको हम एन बोलते हैं। एन आपका पॉजिटिव इंटीजर होता है, क्या होता है, पॉजिटिव इंटीजर होता है। ठीक है, तो आपने यहाँ इस एग्जाम्पल में देखा कि जेड फोर के जितने भी एलिमेंट हैं सबको हमने फोर टाइम ही ऐड किया था, तब जाके ये जीरो आया था। हालांकि जीरो को आप वन टाइम ऐड करो तभी जीरो ही आएगा, तो जीरो को आप जितने टाइम ऐड करो कोई फर्क नहीं पड़ता। वन को आप देख लो, टू को देख लो, थ्री को देख लो, ठीक है। तो इस रिंग जेड फोर का जो कैरेक्टरिस्टिक है वो क्या है, फोर है। तो ये रहा आपका एग्जाम्पल से। चलिए एक बार डिफिनीशन देख लेते हैं। एक बार देखते हैं characteristic of a ring. Let R be a ring, मतलब ये आर जो है आपका रिंग फॉर्म कर रहा है with zero as its zero element. ठीक है, और उसके पास जीरो एलिमेंट होना चाहिए। If there exist a positive integer n such that n into a, मतलब क्या हुआ इसका कि एन टाइम ए को आप ऐड करो तो आपको क्या मिलना चाहिए, जीरो मिलना चाहिए। For every a belongs to ring R. तो आपके पास ये क्या है, एक पॉजिटिव इंटीजर ऐसा एग्जिस्ट कर जाए जिस रिंग से आप कोई भी एलिमेंट एक लो और उसको उतने टाइम यहाँ पर ऐड करो तो क्या हो जाए, जीरो आ जाए। Then such smallest positive integer n is called characteristic of ring. क्या बोलते हैं उसको, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रिंग बोलते हैं। If no सच, अब यहाँ पर देखते हैं, चलो मिल गया तो कोई ठीक नहीं, उसको हमने कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रिंग नाम दे दिया। अगर नहीं मिले तब if no such positive integer n exist, कोई हमें एन ऐसा का मिलेगा ही नहीं कि वो जीरो आप पर हो वहाँ पर, then the ring are said to be characteristic zero or infinite. अगर आपके पास कोई एक एन ऐसा एग्जिस्ट ही नहीं करता है कि जिसको आप एन टाइम ए को आप ऐड ऐड करो, ठीक है, तो जीरो आ जाए, तो उस केस में या तो उस रिंग का कैरेक्टरिस्टिक जीरो होगा या तो क्या होगा, इनफाइनाइट होगा। अगर कोई आपको कोई पॉजिटिव एन मिलता ही नहीं है कि रिंग के एलिमेंट को आप ऐड कर रहे हो तो क्या आ रहा है आपको, जीरो आ रहा है। बात समझ में आ रही है? तो कोई अगर ऐसा क्यों नहीं होता है तो उसका कैरेक्टरिस्टिक जीरो होगा अगर या इनफाइनाइट होगा। ठीक है, चलिए हम इस पर एक एग्जाम्पल्स और कर लेते हैं, जेड सिक्स का एग्जाम्पल कर लेते हैं। ठीक है, और पूछा भी गया है, यही ऐसे ही पूछता है कि क्या बोलते हैं कि define the characteristic of ring and example. ठीक है, तो चलिए हम एक और एग्जाम्पल आपको दिखा देते हैं, जेड सेट ऑफ इंटीजर का एक और मैं एग्जाम्पल यहाँ पर लेता हूँ आपको, जेड सिक्स ले लेता हूँ मैं, zero one two three four five. Exam में पूछता था, बस आप जितना मैं लिख रहा हूँ उतना ही आप लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये लेते हैं, इसके पास कैरेक्टरिस्टिक रिंग कितने होंगे। ठीक है, तो आप ऐड करके देखो, जीरो को भी ऐड करोगे सिक्स टाइम, क्या सिक्स टाइम, जीरो को सिक्स टाइम ऐड करोगे तो आपको क्या मिलने वाला है, जीरो मिलेगा। मॉडुलो सिक्स से डिवाइड करोगे तो जीरो आ जाएगा। यहाँ पर मॉडुलो जब आप लगाओगे सिक्स तो ये जीरो आ जाएगा। उसी तरह वन को कितनी टाइम ऐड करें कि सिक्स से डिवाइड सिक्स टाइम, तो one plus one plus one four five six, six आएगा। सिक्स से सिक्स डिवाइड करोगे यहाँ मॉडुलो जब आप लगाओगे तो, ठीक है। उसी तरह टू को कितने टाइम ऐड करें, टू को हम थ्री टाइम ऐड कर सकते हैं। ठीक है, नहीं थ्री टाइम ऐड नहीं करेंगे हम, सिक्स टाइम ऐड करना पड़ेगा क्योंकि सबके लिए वही है ना, एन इंटू ए, ए आपका कोई एलिमेंट हो तो सिक्स टाइम भी ऐड करोगे तब भी, भी क्या करेगा, टू से सिक्स से डिवाइड कर देगा। ठीक है, ये आपका कितना आएगा, four six eight ten twelve आ जाएगा। और ट्वेल्व भी क्या करता है, डिवाइड करता है यहाँ पर सिक्स से। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे ही आप हर एलिमेंट को आप सिक्स टाइम ऐड करेंगे और सिक्स से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा आपका, जीरो आने वाला है। हेंस यहाँ पर क्या होगा, hence six into a equal to zero for every a belongs to Z six. तो आपको एक पॉजिटिव इंटीजर सिक्स मिल गया, जिसको जेड सिक्स के कोई भी एलिमेंट को आप सिक्स टाइम ऐड कर रहे हो और सिक्स से डिवाइड आप मॉडुलो इसमें लगाएंगे तो सिक्स से डिवाइड करेंगे तो जीरो आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, कैरेक्टरिस्टिक यानी Characteristic characteristic of ring Z six is कितना आएगा आपका, सिक्स आने वाला है। क्या आने वाला है, सिक्स आने वाला है। ठीक है, तो ये रहा इसका एग्जाम्पल रहा। कुछ हम इनफाइनाइट रिंग्स के बारे में जान लेते हैं। कुछ इनफाइनाइट रिंग के बारे में देखिए, जैसे आपका बात करें set of integer, set of rational number, set of real number, ये रिंग होते हैं, हम बहुत पहले पढ़ चुका है। तो इन सब का जो कैरेक्टरिस्टिक होगा वो जीरो होगा। क्या होगा, जीरो होगा। कैरेक्टरिस्टिक आप कैरेक्टरिस्टिक को साथ नोटेशन में से लिखते हैं, Z characteristic of Q zero, characteristic of set of real number zero, क्योंकि आपको कोई एक ऐसा पॉजिटिव नंबर क्या होता है zero, as there exist no positive integer n for which n into a is equal to zero for every z q r। ठीक है, मतलब आपको कोई एक एन ऐसा नहीं मिलेगा जिससे आप इसके एलिमेंट से एन टाइम ऐड करने पर वो ज़ीरो आ जाए। ठीक है, आप ऐसे भी कर सकते हैं, जितने फील्ड होते हैं सबका कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, ज़ीरो होता है। सारे क्या है, ये फील्ड है। ठीक है, चलिए ठीक, उतना हम उतना हम हाई लेवल में नहीं जाएंगे बस। ठीक है, तो ये रहा एग्जाम्पल, फाइनाइट भी देख लिया। तो एक क्वेश्चन तो यहाँ तक बनता है कि define the ring characteristic of ring and example. तो अभी तक आपने दो एग्जाम्पल मैंने करवा चुका, जेड फोर लिया था, जेड सिक्स लिया था, ये इनफाइनाइट ले सकते हैं आप। ठीक है, तो एक क्वेश्चन यहाँ बनता है आपका। चलिए हम कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करते हैं। थ्योरम देखिए, the characteristic of ring with unity zero are greater than n, मतलब जीरो से जो एन होगा, जो जीरो से क्या होगा, ग्रेटर देन होगा। According as the unity element E regarded as a member of additive group of the ring has the order zero or n। क्या पूछा जा रहा है आपसे इस क्वेश्चन में कि अगर कोई characteristic ring with unity zero n greater than zero according as the unity element E regarded as a member of additive group, जो आइडेंटिटी क्या है वो आइडेंटिटी ग्रुप का मेंबर है, ऑफ रिंग हैज आर्डर, उसका क्या होगा, जीरो होगा या तो एन होगा। तो सबसे पहले हम इसको प्रूव कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। Since since E is the unity unity element of the ring R, ठीक है, सिंस ई जो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि सिंस ई ई जो आपका है यूनिटी एलिमेंट है रिंग are का, सो आर्डर ऑफ आइडेंटिटी क्या होगा, जीरो होगा। इम्प्लाई characteristic of ring is zero. क्या हो जाएगा, कैरेक्टरिस्टिक जो होगा इसका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। Let order of identity is equal to n equal to n equal to n equal to a finite finite number finite number so that n is the least positive integer such that n e is equal to क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। ठीक है, also also e into a equal to a या ए ई हो जाएगा, कोई भी एलिमेंट आप आर से लें, क्योंकि ये आइडेंटिटी है तो कोई भी एलिमेंट मल्टीप्लाई करेंगे वही एलिमेंट आने वाला है। Since n a is equal to n e into a, क्योंकि ए के जगह पे क्या लिख सकते हैं आप, ए इंटू आइडेंटिटी लिख सकते हैं। तो यहाँ से करने के बाद यहाँ पर देखिए n e into a equal to zero को हम लिख सकते हैं जीरो इंटू लिख सकते हैं। अब यहाँ पर कैंसिलेशन लॉ अप्लाई कर लीजिए, आपका ये ए से कैंसिल हो जाएगा, यानी ये क्या हो जाएगा, आइडेंटिटी एन इंटू आइडेंटिटी क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा। तो since n is the least positive integer such that n is equal to zero होता है, तो the characteristic of ring R is n by आपका डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से लिख सकते हैं एक लाइन हम, n is the least positive integer such that n is equal to zero। तो जो कैरेक्टरिस्टिक रिंग की जो कैरेक्टरिस्टिक होगी वो क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं characteristic of the ring ring R is क्या हो जाएगा आपका, एन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। तो ये था आपका थ्योरम, कैसे प्रूव करेंगे यहाँ पर। ठीक है, चलिए हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करते हैं। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, और ये काफ़ी बार पूछा गया है, मेरे अकॉर्डिंग ये दो हज़ार बारह में भी आया था और भी ये टाइम आया हुआ है, आप मैच करना अपने अनुसार से। ठीक है, और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, in all commutative ring of characteristic is two. ठीक है, prove that a plus b का whole square is equal to a square plus b square is equal to a minus b का होल स्क्वायर।
ये आपको प्रूव करना है। और ए बी जो आपका है वो रिंग से लेंगे। मैं बार बार बोल रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा भी गया है, ठीक है। तो चलिए कैसे इसको हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले क्या क्वेश्चन में दिया हुआ ये देखिए, आर प्लस डॉट जो आपका रिंग है बी का है, कम्यूटेटिव रिंग है, be the commutative ring ring of characteristic कितना दिया आपका, टू दिया हुआ है, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक अगर कोई रिंग का टू दिया हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ, then two into A is equal to क्या होगा, zero for every A belongs to ring R. यही तो हमारी डेफिनेशन है ना कि एन इंटू ए जीरो होता है तो हम इस कोई भी रिंग के अंदर, मान लीजिए रिंग आपका आर है, एन इंटू ए जीरो, ये पॉजिटिव नंबर आपको मिल गया है, इसका मतलब क्या हुआ कि इसी एन को हम, इसी रिंग का हम क्या बोलते थे, कैरेक्टरिस्टिक क्या बोलते थे, एन बोलते थे। तो इस क्वेश्चन में हमारे कैरेक्टरिस्टिक टू दे रखा है, इसका मतलब ए कुछ भी लें, इस रिंग are से कुछ भी आप ए ले लें, टू इंटू ए क्या होने वाला है, जीरो होने वाला है। क्या होने वाला है, जीरो होने वाला है। ध्यान से समझना यहाँ पर। Now A plus B का होल स्क्वायर is equal to, इसको हम लिख सकते हैं product of two number A square को, ठीक है, ये दो नंबर लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आगे देखिए क्या करना आपको, हम कुछ इसको हम एडजस्ट करते हैं, जिससे हम A into A plus B plus B into A plus B कर सकते हैं। दोनों में जब आप ए प्लस बी कॉमन ले लोगे तो ए प्लस बी ही बचेगा फाइनली, यानी ए प्लस बी को इंटू ए प्लस बी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसका थोड़ा मल्टीप्लाई आप करिए तो A into A plus A into B plus B into A plus B into B, ठीक है। यहाँ पर हमारे क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ क्वेश्चन में ये गिवन है कि जो आपका रिंग है ये कम्यूटेटिव है। कम्यूटेटिव का मतलब क्या हुआ, A B is equal to B A, question में दिया हुआ है A B is equal to B A, commutative बोल दिया गया है। फॉर एवरी are कुछ भी ले रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप लिख सकते हैं since A B is equal to B A for every A comma B belongs to ring R. तो यहाँ से आप देखेंगे तो इसको तो आप लिख सकते हैं ए स्क्वायर और ये आपका एक ही हो जाएगा, यानी A B equal to B यानी टू ए बी हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा आपका बी स्क्वायर।
क्या हो जाएगा आपका, बी स्क्वायर हो जाएगा। अब टू ए यहाँ पर क्या है, हमारे क्वेश्चन में दिया क्या है, टू ए क्या है, जीरो है। तो इस टू ए के जगह पे आप इसको जीरो पुट कर दीजिए, तो a plus zero into b क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर is equal to क्या होगा, a square plus b square हो जाएगा। यही हमको क्या करना था, प्रूव करना था। यहाँ पर लिख सकते हैं since two into a equal to zero होता है। सिमिलरली आप ऐसे ही ए माइनस बी का जो दिया हुआ है उसको भी ऐसे ही आप प्रूव कर सकते हैं। सिमिलरली एग्जाम में आप सिमिलरली मत लिखना, ठीक है, आप इजी है, ए माइनस बी को हम लिख सकते हैं, चलिए हम प्रूफ ही कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। सेकंड पार्ट में मैं इसका प्रूफ कर देता हूँ। तो उसका सेकंड पार्ट देखिए, ए माइनस बी का होल स्क्वायर को हम लिख दिया a minus b into a minus b, वही सिंपल ए मल्टीप्लाई किया बी मल्टीप्लाई किया। यहाँ पर थोड़ा सा देख लीजिएगा आप, माइनस माइनस यहाँ पर प्लस हो जाएगा तो बी स्क्वायर हो जाएगा। अब टू ए जीरो है तो आपका a square plus b square आ जाएगा एंड इसका भी आपका प्रूफ ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आप ये प्रूफ इजीली हमने देखा, हेंस प्रूफ्ड, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, आप इसको जरूर इसको एक बार करें, एक बार देखें जरूर क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट भी है। चलिए हम कुछ और क्वेश्चन करते हैं। तो नेक्स्ट थ्योरम हमारा क्या कर रहा है कि जो इंटीग्रल डोमेन होते हैं उनका जो कैरेक्टरिस्टिक होता है या तो वो जीरो होता है या तो प्राइम नंबर होता है। क्या होता है, या तो जीरो या तो प्राइम नंबर। प्राइम नंबर का मतलब क्या हुआ, ये वह नंबर जो या तो खुद डिवाइड करे या तो वन उसको डिवाइड करे। जैसे आपका हो गया टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया, इलेवन हो गया, थर्टीन हो गया, ये सब प्राइम नंबर है। तो कोई भी इंटीग्रल डोमेन है या तो उसका कैरेक्टरिस्टिक जीरो होगा या तो प्राइम नंबर होगा। ध्यान से देख लो थ्योरम को, कई बार ये भी पूछा गया है। तो चलिए देखते हैं कैसे इस थ्योरम को हम प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले आप क्या प्रूव करेंगे, the characteristic of D is either, या तो प्रूफ ये हमको यही करना है, वो तो जीरो होगा या आपका ग्रेटर देन वन होगा। मतलब ग्रेटर देन वन का मतलब प्राइम नंबर जो क्या होते हैं जीरो से बड़े ही तो होते हैं, ठीक है। तो जो इंटीग्रल डोमेन डी आपका है या तो जीरो होगा तो जीरो से बड़ा होगा। If the characteristic of D is zero then theorem is proof. पहला टास्क ये हमारा है कि अगर हम जीरो प्रूफ कर दें तब भी कैरेक्टरिस्टिक जो इंटीग्रल डोमेन का जीरो प्रूफ कर दें थ्योरम प्रूफ हो जाएगा। If the characteristic of D is greater than zero, मतलब ग्रेटर देन जीरो का मतलब क्या है, प्राइम नंबर जीरो से बड़े होते हैं, तो n then we then we are to prove that n is prime number. अगर आप ग्रेटर देन जीरो प्रूफ करना है तो पहले आपको n को प्राइम नंबर प्रूफ करना पड़ेगा, तभी आप कहोगे कि उसका जो कैरेक्टरिस्टिक है या तो जीरो है या तो प्राइम नंबर है। तो चलिए हम आगे देखते हैं। तो नेक्स्ट इसमें क्या है, let n be a composite number, composite integer. मान लेते हैं एन क्या आपका कंपोजिट इंटीजर है, that is not prime. जो कंपोजिट नंबर होते हैं वो प्राइम नहीं होते हैं। Then we can write n equal to n into n one into n two लिख सकते हैं, या तो वो एन एन वन जो है लेस होगा वन से, या एन टू जो होगा वो लेस होगा किससे, एन से। Now characteristic of D is n, तो आपका कैरेक्टरिस्टिक क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। आर्डर ऑफ आइडेंटिटी जो क्या होगा आपका एन हो जाएगा, where n is unity element of integral domain D. तो एन इंटू आइडेंटिटी जीरो होगा, इसका मतलब क्या होगा, n one into n two, n की जगह पे हमारा क्या है n one into n two है, तो आइडेंटिटी इंटू जीरो जीरो हो जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्ट करिए, एन एन टू और आइडेंटिटी को एक साथ लिखेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह से हो जाएगा, एन वन इंटू आइडेंटिटी और एन टू इंटू आइडेंटिटी। इसका मतलब क्या हो गया कि एन वन इंटू आइडेंटिटी जो है वो आपका यूनिट एलिमेंट जो है जीरो होगा, या तो ये जीरो होगा या तो आपका ये जीरो होगा, यानी या तो N one into identity zero होगा या तो N two into unit element या आइडेंटिटी जीरो होगा। हेंस जो आपका है, जो D has no zero divisor, इसके पास क्या हो रहा है, जीरो डिवाइजर नहीं है। तो या तो characteristic of D is n one होगा या तो क्या होगा आपका एन टू होगा, या तो क्या होगा एन टू होगा या तो एन वन होगा, which is contradiction that characteristic of D is n। तो हमने क्या कर दिया, जो हमने मान के चला था कि उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, डी है, तो ये क्या है, पॉसिबल नहीं है। मतलब डी आपने क्या लिया, एन क्या लिया था, कंपोजिट इंटीजर लिया था, तो पॉसिबल कंपोजिट प्राइम छोड़ के कंपोजिट इंटीजर लिया था आपने, तो यहाँ से कंट्राडिक्शन हो गया। तो इस तरह से आपका एन क्या है, एन is not composite. अगर वो कंपोजिट नहीं है तो क्या है, प्राइम है। ठीक है, क्या है, प्राइम है। चलिए आगे देखिए, तो क्या है, हमारा मानना गलत था कि जो कैरेक्टरिस्टिक जो डी है उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, कंपोजिट है। तो क्या होगा आपका, कंपोजिट नहीं होगा तो क्या हो जाएगा आपका, प्राइम हो जाएगा। ठीक है, तो कभी भी इंटीग्रल डोमेन का जो आपका कैरेक्टरिस्टिक होता है वो क्या होता है, प्राइम नंबर होगा। अगर वो इंटीग्रल प्राइम नंबर नहीं है तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर किस कोई भी इंटीग्रल डोमेन है उसका अगर जो वो क्या है, प्राइम है, उसका जो आर्डर होगा इंटीग्रल डोमेन जो कैरेक्टरिस्टिक होगा या तो प्राइम होगा या तो जीरो होगा। ठीक है, चलिए हम नेक्स्ट थ्योरम करते हैं।
देखिए नेक्स्ट हम कह रहा है the characteristic of integral domain D is zero or greater than zero according as the order of any non zero element regarded as a member of the group addition के रिस्पेक्ट में जो डी है या तो आइदर जीरो होगा या तो एन होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसमें प्रूव करने के लिए, let A be a non zero element regarded as a member of member of D plus, यानी डी जो है एडिशन के रिस्पेक्ट में। मान लिया ए जो है उसका एलिमेंट कोई मेंबर है, इफ या तो उसका आर्डर जीरो होगा, अगर उसका आर्डर एक आर्डर क्या हो गया जीरो हो गया, then characteristic of D is also zero, then characteristic of D is क्या आएगा, जीरो आएगा। ठीक है, इफ अगर उसका आर्डर ए का जो आर्डर है वो एन हो गया, मतलब फाइनाइट है, तो क्या हो जाएगा, then n into ए क्या हो जाएगा, जीरो हो गया। Let B be another non zero element of D, then मान लेते हैं डी जो है कोई दूसरा एलिमेंट है जो नॉन जीरो है एलिमेंट है डी से, तो यहां से क्या होगा आपका n into A equal to zero imply n into A और इंटू बी इक्वल टू लिख सकते हैं जीरो इंटू बी लिख सकते हैं। इसका मतलब क्या होगा, A plus A plus A plus plus n time into B equal to zero. तो यहां से क्या हुआ, ये एन टाइम ए को आपको ऐड करना है, उसके बाद इंटू में हम क्या लगा दिया बी इक्वल टू, ये बी इंटू जीरो क्या होगा, जीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि एन टाइम ए यहाँ पर है इंटू बी क्या है, इंटू जीरो है। अब यहाँ से देखिए आगे A into B plus B plus B n time n time equal to zero. तो यहां से इसको हम लिख सकते हैं क्या, यहां से, यहाँ मैं यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ, तो यहां से हम लिख सकते हैं A into n into B equal to zero. चलिए आगे देखते हैं, देखिए सिंस जो इंटीग्रल डोमेन आपका डी है इज क्या है, since D is integral domain so it is without zero divisor. आपको पता ही है कि अगर कोई भी रिंग है वो इंटीग्रल डोमेन में आता है उसके बाद जीरो डिवाइजर नहीं होना चाहिए, तो a non zero into n into b equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, b into b n into b equal to क्या होगा, जीरो होगा। बट एज आर्डर आपने क्या यहाँ पर दिया था, एन लिया था, क्या दिया आर्डर आप क्या लिया था, एन लिया था। So n is the least positive integer such that n k is equal to zero, k belongs to integral domain, and therefore the characteristic of integral domain is क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। किस केस में होगा एन, देखिए थ्योरम क्या था, the characteristic of integral domain is zero or greater than zero n according to the order of non zero element of regarded as member of group D plus is either zero or n। जो एडिशन के रिस्पेक्ट में जो इंटीग्रल डोमेन अगर ग्रुप बनाता है तो उसका अगर नॉन जीरो एलिमेंट लेते हैं, ए लेते हैं, तो क्या होगा उसका, या तो जीरो होगा या तो एन होगा। तो ये था थ्योरम, ये भी पूछा गया है, बहुत पहले पूछा गया था, इसमें ये भी जोड़ा गया था कि इसका डेफिनेशन बताइए, कैरेक्टरिस्टिक का डेफिनेशन बताइए, then ये थ्योरम आपसे प्रूव करने के लिए पूछा गया था। ठीक है, तो चलिए एक और डेफिनेशन बचा हुआ लास्ट, वही देख लेते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं, जल्दी करो भाई। डिफिनेशन देखते हैं, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ फील्ड की डेफिनेशन देख लेते हैं कि जो फील्ड होते हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक क्या होते हैं। लेट अगर फील्ड जो आपका है, ठीक है, एफ है, be field, let E be the unity element of field, this field, then by definition of field we know that जो फील्ड होता है एडिशन के रिस्पेक्ट में क्या बनाता है, अबेलियन बनाता है। If the order of E is zero, मतलब उसकी जो आइडेंटिटी होती है उसका आर्डर का जीरो हो गया, the characteristic of field is zero. कब फील्ड का जो कैरेक्टरिस्टिक होता है वो कब जीरो होता है, जब उसके आर्डर का क्या होता है, आइडेंटिटी की जो आर्डर होता है वो जीरो होता है। Again if the order of E is finite, अगर उसके आइडेंटिटी का आर्डर जो है फाइनाइट है, सेम मान लेते पी है, तब कैरेक्टरिस्टिक जो फील्ड होता है, जो फील्ड का जो कैरेक्टरिस्टिक होता है वो पी होता है। डिपेंड करता है इसकी आइडेंटिटी पे, आर्डर पे। अगर उसका आर्डर जीरो है तो फील्ड का जो कैरेक्टरिस्टिक होगा जीरो होगा, उसका आर्डर क्या है, अगर पी है, सेम कोई पी है तो पी होगा। Field with non zero characteristic is called modular field. अगर जो फील्ड है उसके पास नॉन जीरो जो कैरेक्टरिस्टिक होंगे, field with non zero characteristic is called क्या होता है, मॉड्यूलर फील्ड होता है। ठीक है, चलिए इस पर कुछ हम एग्जाम्पल्स कर लेते हैं।
देखिए इसका एग्जांपल देख लीजिए, सेट ऑफ रियल नंबर आते हैं वो फील्ड बनाता है, तो उसके जो यूनिटी होता है फील्ड का वन होता है, उसका ऑर्डर क्या होता है वन का जीरो होता है। तो इस जो सेट ऑफ रियल नंबर का जो फील्ड लगा है, जो जो सेट ऑफ रियल नंबर जो फील्ड बनाता है उसका जो कैरेक्टरिस्टिक होगा जीरो होगा। तो डिपेंड करता है उसकी यूनिटी पे, उसकी यूनिटी का ऑर्डर अगर जीरो है तो उसका जो कैरेक्टरिस्टिक होगा वो जीरो होगा। अगर उस यूनिटी का ऑर्डर कोई फाइनाइट नंबर है तो वही उसका क्या होता है, कैरेक्टरिस्टिक हो जाता है। ठीक है, तो ये रहा आपका आज का लेक्चर जो हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कोई।
Audio Jungle.